Welcome to all, आप सभी लोगों का स्वागत है NK Mittal Law classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग Journal Entry पार्ट थर्ड की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। इससे प्रीवियस मैंने आप लोगों को Debit Credit के रूल्स, टाइप ऑफ अकाउंट, एक, अ, से दो टाइप के क्वेश्चन Journal Entry के पॉइंट ऑफ व्यू पे बेसिक के टर्म पे मैंने आज करा दिए थे। आज मैं आप लोगों को एक, अ, कुछ पॉइंट्स, ऐसी एंट्रीज जो बच्चों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करती हैं, आज मैं उन एंट्रीज़ के साथ आपके सामने आया हूँ। इसके अलावा भी हम लोग कुछ एडवांस क्वेश्चन करेंगे, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार और सपोर्ट ज़रूर दिखा दीजिएगा, क्योंकि 11th क्लास के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। या इसके अलावा अगर आप बात करते हैं तो CA Foundation या B.Com फर्स्ट ईयर या MBA के पॉइंट ऑफ व्यू पे भी ज़रूरी है, यानी कि ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने अभी-अभी Accounts स्टार्ट करा है, ये उन लोगों के लिए जानने लायक और सीखने लायक बहुत सारी चीज़ें इसमें मिलने वाली हैं। तो बिना देरी के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यहाँ पे हम लोग जो बात करने वाले हैं, ये बात करने वाले हैं सर बहुत सारी एंट्रीज़ के बारे में। तो ये एंट्रीज़ हैं आप लोगों की क्या, मान लीजिए कभी-कभी ऐसा होता है आपका कोई सामान कोई एम्प्लॉय चुरा लेता है, अब आपके गुड्स में तो कम हो गया, अब वो तो आपको मिलने नहीं वाला, हम्म, आग में जल गया। सर मान लीजिए आपने देखा होगा, आ, बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे लोग अपना कुछ गुड्स वगैरह फ्री सैंपल के लिए दे देते हैं, लो भैया एक पैकेट ले जाओ, एक बार देख लेना, घर पे सबको खिला के देख लेना। शायद आपने याद होगा, सबसे बढ़िया एग्जांपल है, सबने बस में कभी ना कभी ट्रैवल करा होगा, बस वाला हमेशा एक हींग बेचते समय बोलता है भैया एक हींग की डिब्बी इसमें चख के देख लो, तो क्या उस हींग की कॉस्ट नहीं होती? बिल्कुल होती है उस हींग की कॉस्ट, लेकिन फ्री सैंपल के लिए दे रहा है। कुछ लोग अपने सामान में से भी कुछ निकाल के चैरिटी में दे देते हैं, लेकिन सर ये तो बात गलत है उन लोगों की, बिल्कुल गलत है। चैरिटी करना गलत नहीं है, लेकिन अगर वो उसकी एंट्री नहीं करते तो गलत हो जाएगा, क्योंकि अगर आप सीधी सी बात है सेपरेट एंटिटी बिजनेस में रहती है, आप और बिजनेस अलग अलग हैं, तो अगर बिजनेस में कोई भी लेन देन हो रहा है तो आपका नहीं है, वो बिजनेस का है, है ना। ये वाली बात सब लोग समझते हैं। गुड्स अगर पर्सनल यूज़ के लिए यूज़ कर रहा है गुड्स, तो भी आप लोगों की Journal Entry का क्या एंट्री होंगी वो मैं समझाऊंगा। कैश के पॉइंट ऑफ व्यू पे पर्सनल यूज़ मैंने समझाया था कि drawing account debit to cash account, अगर कैश के पॉइंट ऑफ व्यू पे था। तो ये बातें हो चुकी हैं, इससे प्रीवियस का सेशन आप लोगों को मिल जाएगा अच्छे से, जिससे आप लोगों को दिक्कत नहीं होगी। तो एक बार देख लेते हैं कि सर इसकी एंट्रीज क्या होती हैं। तो सबसे पहली एंट्री की बात करता हूँ, अगर कोई एम्प्लॉय आपका सामान चुरा लेता है, आप तब क्या करेंगे एंट्री। तो इसकी जो बुक्स में एंट्री होगी वो होगी, इसको याद रखिएगा, loss by theft, loss by theft account debit. अब सर गुड्स को आप लोग जब आपका गुड्स आप खरीदते हो तो वो परचेज होता है, जब बेचते हो तो सेल होता है, ये वाली बात सब समझते हो। अब सीधी सी बात है, आपके खरीदे हुए गुड्स में से कम हो गया तो गुड्स में से कम हो गया ना, टू परचेज अकाउंट। बात समझ में आ गई, क्योंकि ये सब आपके गुड्स में से कम होता जा रहा है। लॉस बाई थेफ्ट पे भी सेम रहेगी, चैरिटी पे भी। तो ये वाली बात आज मेरी समझ में आ गई होगी आप लोगों को। चाहे गुड्स आपका लॉ, तो यहाँ पे क्या आएगा, लॉस बाई फायर अकाउंट, आग में जल गया, गुड्स जल गया तो क्या आएगा, to purchase account. Loss by fire account debit to purchase account, जितने का ही माल जल गया, मतलब वो अब आपको कुछ मिलने तो नहीं वाला ना उस माल से। अगर हम इंश्योरेंस क्लेम करेंगे तो आगे हम लोग अभी Journal Entries में पढ़ेंगे, लेकिन एक नॉर्मल एंट्री में बता रहा हूँ अभी, क्योंकि सर इंश्योरेंस क्लेम भी तो कर सकते हैं हम लोग आग में जले हुए माल की, सीधी सी बात है। अगर फ्री सैंपल के लिए दे रहे हो तो एक बात ये बताओ, ये आपका क्या है, एडवर्टाइजमेंट, हाँ या ना? हाँ सर, ये हमारा क्या है, एडवर्टाइजमेंट है, तो आप लोग इसमें एडवर्टाइजमेंट अकाउंट को डेबिट करोगे। अब आपने गुड्स दिया है ना एडवर्टाइजमेंट के लिए, टू परचेज अकाउंट, गुड्स में से कम हो गया टू परचेज अकाउंट। अब आपका पर्सनल यूज़ के लिए आपने गुड्स निकाल लिया तो ड्राइंग अकाउंट डेबिट, ठीक है ना, ड्राइंग अकाउंट डेबिट, क्योंकि जब आप पर्सनल यूज़ के निकालते हैं तो उसे ड्राइंग बोलते हैं, टू परचेज अकाउंट। और अगर आप कैश निकालते तो यहाँ पर टू कैश अकाउंट हो जाता है परचेज की जगह, पैसे निकालते तो गुड्स लिखा है तो परचेज आएगा, ठीक है। ये वाला पर्सनल यूज़ के लिए हम लोग अभी कर चुके थे, तो कोई दिक्कत होगी नहीं। इधर एक काम ही करते हैं, फॉर चैरिटी कर लेते हैं इसमें, फॉर चैरिटी। अगर आपने चैरिटी के लिए दे दिया, मतलब दान में दे दिया, तो गुड्स अगर आपने दान में दिया तो चैरिटी अकाउंट डेबिट, जितने का भी आपने दान पुण्य करा, टू परचेज अकाउंट, ऑलवेज ध्यान रखिएगा। I hope so मेरी बातें क्लियर हो गई होंगी सारी की सारी। तो एक काम ही करते हैं, एक बार सबको मिला के साथ में एक एंट्री देख लेते हैं सर क्या होगी। इसको मैं मिक्सअप एंट्री भी बोल सकता हूँ। यहाँ पे आपकी दो बातें क्लियर हो गई। तो गुड्स स्टोल हुआ था बाई एम्प्लॉय के द्वारा, तो मैं इसमें बोलूँगा लॉस बाई थेफ्ट अकाउंट, सबकी एक साथ मिक्सअप एंट्री कर दे रहा हूँ, है ना। आप अलग अलग भी एंट्री कर सकते हो, मिक्सअप एंट्री भी कर सकते हो, इसे मिक्सअप एंट्रीज बोलते हैं। अभी हम अगले क्वेश्चंस में और इसको डिटेल में समझेंगे। अलग अलग एंट्री ना करके साथ में एंट्री कर देना, है ना, क्योंकि हर केस में क्या डेबिट हो रहा है, क्या क्रेडिट हो रहा है, परचेज ही क्रेडिट हो रहा है। तो लॉस बाई थेफ्ट जितने भी अमाउंट से हुआ हो, लॉस बाई फायर अब जितने भी अमाउंट से हुआ हो, फ्री सैंपल था तो क्या आएगा सर, एडवर्टाइजमेंट अकाउंट जितने भी अमाउंट से हुआ हो, चैरिटी दिया था तो चैरिटी अकाउंट अब जितने भी अमाउंट से हुआ हो, पर्सनल यूज़ के लिए ये आए तो ड्राइंग अकाउंट अब जितने भी अमाउंट से हुआ हो, और ये सब किसका आएगा, टू परचेज अकाउंट का। ओके, ये एक तरह से आपकी मिक्सअप एंट्री का पॉइंट भी हो गया। तो I hope आप लोगों को मेरी बात समझ में आ गई होगी। अगर आपका गुड्स चाहे आपका एम्प्लॉय चोरी करे, चाहे आग में जल जाए, चाहे एडवर्टाइजमेंट या आप चैरिटी में देते हैं, हर किसी में सिर्फ और सिर्फ एक काम ये करना है, उसको डेबिट करके पर्सन परचेज अकाउंट को क्रेडिट कर देना है। क्यों? क्योंकि एक तरह से वो आपके गुड्स में से कम हो गया। ये वो चीज़ें हैं जो आपके गुड्स में से कम हो जाती हैं, ठीक है। I hope so मेरी बातें अब क्लियर होंगी। तो इसी तरह की जानकारी के लिए जुड़े रहिए हम लोगों के साथ NKMittal Law classes के साथ में, और चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार और सपोर्ट दिखाना बिल्कुल मत भूलिए। इसके अलावा आप लोगों को Journal Entries की बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो प्लीज़ उनको भी ट्राई करें। Thank you, thank you so much.